ग्रेट मॉर्निंग फ्रेंड्स में कुल्दिप दिवाकर आपका पिरसे स्वागत है मेरी इस वीडियो लेक्चर सिरीज में जिसमें हम जनरल साइन्स के बारे में पढ़ रहे हैं और जनरल साइन्स के बारे में पढ़ते हुए हम हक्षा आठ की चेप्टर नंबर टू कंऽ पढ़ रहे हैं दोस्तो हमने प्छले वीडियो में पढ़ा था कि किस तरीके से सुख्ष्मजीव जो होते है वो हमारे मित्र होते हैं वह में इसायता करते हैं जीवन के बहुत सारे किर्या कलापों में बदद करते हैं किस तरीके से वह सबक्राइब ने परिवर्टित कर देती है यिस्ट का पृइकिंग इंडस्ट्री में रूप में किया जाता है और हमने इस तरीके परति जेविक के रूप में किस तरीके से कवक और जीवानों को उपयोग में लिया जाता है और आज हम देखेंगे कि जो वेक्सिन होता है उसमें किस तरीके से ये उपयोगी होता है और मिट्टी के उरवर्ता बढ़ाने में किस तरीके से उपयोगी होता है तो चलिए दोस्त यह शुरू करते हैं तो वेकसीन हमारा पहला टौपिक है जब रोग कारक सुक्ष में जीव हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं तो उनसे लडने के लिए फ़दिर्एषी उत्पन करता है तो जब कभी भी रोग रोग को लिए बढ़ाने वाले जीवान उस नजी भाम में प्रति रक्षि उत्पन करते हैं वो प्रति रक्षि कारण वोड़ी को पता होता है कि इस तरीके से परतिरक्षी उत्पन करता है और अगर मृत अत्वा निश्क्रिय सुक्ष्म जीवों को स्त्वस्त शरीर में प्रवेश करवा दिया जाएं तो शरीर की कोशिकाईं उसी के अनुसार लड़ने लिए परतिरक्षी उत्पन कर देती है और रोप काई को इसी चीज बना लेती है जिससे वो नेक्स टाइम अगर वो सुक्षम जीव बोड़ी में परवेश करता है तो वो उसको बढ़ने नहीं देगी यह प्रतिरक्षी हमारे शरीर में सदा के लिए बनी रहती है क्योंकि एक बार प्रतिरक्षी कोशिका ने बना ली तो वो हमेशा हमारी बोड़ी में बनी रहती है और सुक्षम जीव से हमारी रक्षा करती है इस प्रकार यह प्रतिरक्षी वाले जो विदिय है यह हम कृत्रिम रूप से भी कर सकते हैं यह हम TK के दुबारा कर सकते हैं जिसके इंगलिश में वेक्सिन बोलते हैं तो जो वेक्सिन लगाया जाता है तो ऐसे प्रतिरक्षी बोडी में डाले जाते हैं जब बीमारी वाले सुख्ष्म जीव बोडी में जाते हैं तो वो प्रतिरक्षी उन बीमारी फैलाने वाले प्रतिरक्षी चले जाते हैं जो कभी बेजिवान जीवान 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 जाएं तो आपको चैचक कभी भी नहीं होगा क्योंकि बोड़ी में प्रतिरक्षी चले जाते हैं जो कभी बेजिवान सुक्ष्म जीवान के परवेश होने पर उनको रोगते हैं अब आपने कई पल्स पोलिव अभियान में क्या बछों को दो बूंद पिला ही जाती हैं तो वो भी एक टीके का प्रकार है बच्पन में आपको कई सारे टीके लगवाये जाते हैं अब दूसरा हमारा helpful जो हैंड होता है मदद करते हैं सुख्ष्मजीव होता है मिठी में और वरता की व्रद्धी तो मिठी में और वरता में व्रद्धी कैसे होती है को जीवाणों एवं नीले हरे शेवाल वायुमंडली नाइट्रोजन का स्थरी करन करते हैं मतलब वायुमंडे जे नाइट्रोजन गेसी अवस्ता में होती है उसको किस तरीके से पोधे यूज कर से पोधों की यूज करने वाले अवस्ता में बदलने के लिए सुक्षमजीव उपयोगी होते हैं इसलिए इनको जेविक नाइटोजन स्थिरी कारत कहते हैं कि कुछ शेवाल औ का शुद्धी करन पडियावन का शुद्धी करन कैसे करते हैं जैसे आपने स्कुल में माली को देखा होगा वो जब पोधे हुगाता है तो जब मिट्टी डालता है उसके साथ में गोबर डालता है जेविक खाद डालता है और वो जेविक खाद को उसके अंदर जो जिवानों होते हैं वो सरल पदार्तों में बदल देते हैं जिसके कारण वो खाद में परिवर्टित हो जाती है और वो खाद जो होती है वो जेवी खाद केलाती है और जेवी खाद होती है पोदों के दुबारा यूज ली जाती है तो इस तरीके से पोदे बड़े होते हैं अच्छे फल यह लेकिन आप जो प्लास्टिक और धूस्वे कच्र होते हैं उनको यह जीव वो स्रल पदार्तों करिवटित नहीं कर सकते हैं यह प्लास्टिक वोगर को कनवर्ट नहीं कर सकते हैं गहर अब यह अक्सर बड़ी मात्रा में इम्रित जीव को सff soc करते हुए पादब कभी कभी सड़ते हुए जनतों के रूप में देखते हैं आप देखते हैं कि कुछ समय बाद वह विलुप्त हो जाते हैं इसका मुख्य कारण है कि सुक्ष्म जीव क्या करते हैं म्रत जेविक अवशिष्ट को अपगटित करके उन्हें सरल पदार्तों में परिवर्तित कर देते हैं यह पदार्त अन्य पोदों जनतों द्वारा पुनय उप्योग कर लिये जाते हैं इस प्रकार हानिकारक दुर्गन ज्युक्त पदार्तों का निम्नी करन करने के लिए हम सुक्ष्म जीव का परियोग करते हैं तो इन्होंने क्या किया जो मुरत जी लियावरन को शुद्ध करते हैं अब अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो इसको लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें एक बार फिर से रिवाइस कर लेते हैं जो हमने अभी इस वीडियो में पड़ा हमने पड़ा कि वैक्सिन जो हता टीका लगा को बढ़ाते हैं किस तरीके से नाइट्रोजन की स्थरी करन करके तीस वर हमने पड़ा ये परियावरन को शुद्ध करते हैं कैसे ये डेड माटेरियल्स जो हते हैं म्रत जीव और जो सड़े के लिए चीज़े होते हैं उनको सरल पदातों में परिवर्थित कर देते हैं जि कर दो